MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आज आप सीखेंगे text highlight colour, font colour और क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग ऑप्शंस का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आप किसी पर्टिकुलर टेक्स्ट को हाईलाइट करना चाहते हैं तो उसके लिए Text Highlight Color option में जाएंगे। आप टेक्स्ट को जिस कलर में हाईलाइट करना चाहते हैं वो कलर चूज करें। अब जिस भी टेक्स्ट को हाईलाइट करना हो उस पर माउस ड्रैग करें तो ये देखिए उतना पार्ट हाईलाइट हो गया है। अब अगर इसे वापस नॉर्मल कंडीशन में लाना है तो वापस Text Highlight Color option में जाकर नो कलर ऑप्शन पर क्लिक करें और दोबारा हाईलाइटेड टेक्स्ट पर माउस ड्रैग करें। ये देखिए हाईलाइटेड टेक्स्ट नॉर्मल हो गया है। अब एक बार फिर Text Highlight Color option में जाकर स्टॉप हाईलाइटिंग पर क्लिक करें तो ये ऑप्शन ऑफ हो जाएगा। यदि आप किसी पर्टिकुलर word, सेंटेंस या पैराग्राफ को कलर करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करें। अब Font Color में जाएं, यहाँ से जो भी कलर आपको पसंद आए उस पर क्लिक करें। ये देखिए ये Font Color चेंज हो गया है। अगर आपको इसमें जो कलर्स नज़र आ रहे हैं इनके अलावा कोई और कलर्स चाहिए हो तो आप मोर कलर्स पर क्लिक करके यहाँ से और जैसा कलर चाहिए हो वो चुन सकते हैं। ग्रेडियंट में आपको अलग-अलग लाइट वेरिएशंस और डार्क वेरिएशंस मिल जाएंगे। अगर आप ये चुनना चाहें तो ये भी चुन सकते हैं। इसको नॉर्मल करने के लिए ऑटोमेटिक पर क्लिक कर दें। यदि आप इंटरनेट से कोई डेटा कॉपी करके word में लाए हैं जिस पर कि अलग-अलग तरह की फॉर्मेटिंग हो या फिर आपने किसी पैराग्राफ पर फॉर्मेटिंग की हो, जैसे कि हम इस पहले पैराग्राफ पर कुछ फॉर्मेटिंग कर रहे हैं। ये हमने टेक्स्ट को इटैलिक कर दिया है, अंडरलाइन भी कर दिया है। इस तरह से हमने इस पर अलग-अलग तरह की फॉर्मेटिंग कर दी है। अब अगर हम इसको नॉर्मल कंडीशन में लाना चाहते हैं तो उसके लिए पहले इस पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद क्लियर ऑल formatting ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
ये देखिए, क्लिक करते ही इस पैराग्राफ पर जितनी भी तरह की formatting की गई थी वो सब हट गई है। अब ये जो ऊपर का पैराग्राफ जो हमने सेलेक्ट किया था वो आ, बिल्कुल नॉर्मल स्टाइल में आ गया है, जबकि नीचे के पैराग्राफ जो हैं इसमें भी कुछ formatting की गई थी। इनकी भी अगर formatting हटानी हो तो इनको भी सेलेक्ट करके क्लियर ऑल formatting पर क्लिक कर दें। तो ये देखिए, ये भी नॉर्मल स्टाइल में आ गया है।
MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आज आपने सीखा text highlight colour, font colour और क्लियर ऑल formatting ऑप्शंस का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।